हेलो फ्रेंड्स स्वागत करते हूं मैं आप सभी का हमारे YouTube चैनल सौफटेक में आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि ट्रांजिस्टर BD-140 को कैसे चेक करते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंड्स ट्रांजिस्टर को चेक करने से पहले मैं इसके बारे में थोड़ा बता देना चाहता हूं कि यह जो BD-140 ट्रांजिस्टर है यह 45 वोल्ट तक अपरेट हो सकता है इसका मतलब कि हम इसके कलेक्टर से बेस और कलेक्टर से एमिटर पर हम 45 वोल्ट अगर देंगे तो यह काम कर जाएगा अगर उससे जादा हुआ तो यह ट्रांजिस्टर सौर्ट हो सकता है और इसका जो BASE करेंट है यह 1.5 MP तक जल सकता है आपको बता देना चाहता हूँ कि एडिर आप डे अगया अभी मैने मार्केट से परचेस किया है तो फ्रेंट्स ट्रांजिस्टर को चेक करने के लिए हमें मल्टिमीटर का बदढ़ लेंगे और दियान के कि इसका जो 20-meter का जो black wire है ये com port पे होना चाहिए और red wire इसके voltage बाले port पे होना चाहिए friends ये जो transistor है ये PNP transistor है और अगर हम इसके pin configuration की बात करें तो अगर left side से अगर सुरू करें pin number 1 का है तो ये left side में pin number 1 है ये emitter हो देगा दूसरा वाला collector हो देगा और तीसरा वाला base हो देगा तो friends जैसा कि हम सब जानते हैं कि PNP transistor को चेक करने के लिए इसके base पर हम multimeter के negative wire को रखते हैं और positive से multi-air transistor को चेक करते हैं तो चलिए transistor को चेक करते हैं और देखते हैं इसकी वाली हो कितने आती है तो friends यहां आपने देखा कि BD 140 को multimeter पर चेक करते हैं तो इसकी वाली हो कितने आती है यह जो भी सारे transistor आप देख रहे थे हैं यह सारे सारे के सारे ने transistor है और अगर आपके पास कोई ख़़ाब transistor है उससे चेक करने चाहते हैं तो उसकी वाली हो सकती है वो सौर्ट भी हो सकता है कोई एक दो पिल सौर्ट भी हो सकता है उसका कोई limit नहीं है ख़ड़ाब होने का तो friends उमीद करता हूँ कि आपके वीडियो पसंद आई हो अगर पसंद आए तो इसे like, share और subscribe जरूर करना